अपने इस खास कार्यक्रम में अब हम safidon हलके की हकीकत जानेंगे। safidon से भारतीय जनता पार्टी ने रामकुमार गौतम को अपना उम्मीदवार बनाया है। रामकुमार गौतम जेजेपी से विधायक थे, जेजेपी को अलविदा कहा और बीजेपी का दामन थामा। तो वहीं कांग्रेस ने एक बार फिर से सुभाष गांगुली पर भरोसा जताया है और safidon से उम्मीदवार उतारा है। मौजूदा समय में भी safidon से कांग्रेस के ही उम्मीदवार विधायक बने थे। safidon हलके के लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं। अब चूंकि हम लोगों की राय ले रहे हैं तो आ, safidon के जो स्थानीय लोग हैं उनसे जानते हैं। safidon के इस बार जो अगर हम बात करें, क्या माहौल लग रहा है? कांग्रेस, बीजेपी और अन्य पार्टी के उम्मीदवार भी मैदान में हैं। क्या इस बार safidon की जनता का ये मन बना हुआ है?
safidon की जनता का मन तो बीजेपी की तरफ बना हुआ है, भारतीय जनता पार्टी की तरफ है, और पहले भी था और अब भी लोगों का रुझान है कि नायब सैनी को मुख्यमंत्री बनाना है। और safidon से जो प्रत्याशी आया दादा गौतम जी, उनके प्रति लोगों का पूरा पूरा रुझान है।
आप कह रहे हैं कि बीजेपी का मन बनाया है आपने, आ, कोई कारण इसका, इस तरह का मन बनाने का बीजेपी की तरफ?
मन, मन बनाने का कारण एक ही है, विकास के मुद्दे। और भारतीय जनता पार्टी की सरकार में जो बच्चे लगे हैं वो बिना पर्ची खर्ची के लगे हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट। पहले लगते थे, अ, जो पहले की सरकारें थी उनमें देना पड़ता था, माल दो तो नौकरी मिलेगी। इस राज्य में नौकरी बिल्कुल बिना पर्ची खर्ची के नौकरी है, इसके, इसलिए भाजपा को हर एक व्यक्ति चाहता है।
कांग्रेस के विधायक आपके सुभाष गांगुली फिर से मैदान में हैं, किस तरह का उनका कार्यकाल रहा, safidon में क्या विकास हो पाया है?
देखिए, मुझे तो नहीं लगता कि उन्होंने कोई विकास कार्य कराया है, मेरे को देखने में तो कुछ लगा नहीं है। बाकी आप उन्हीं से जान सकते हैं कि विकास कार्य क्या कराया क्या नहीं। मेरे को तो कुछ लगा नहीं विकास कार्य उन्होंने जो करवाया है।
safidon में क्या जरूरतें आपको लगती हैं, safidon में क्या समस्याएं आपको दिखती हैं?
सबसे पहले तो मैं आपके सूर्या समाचार चैनल का धन्यवाद करता हूं, आप safidon में आए हैं। एक safidon का नागरिक होने के नाते safidon में पूर्व एमएलए ये बता दे भी मैंने यहाँ एक ईंट लगवाई है, कोई ईंट नहीं लगी है यहाँ पे। दो एमएलए हमारे यहाँ पहले बन के गए हैं, पैसे के बल पे बन के गए हैं। ये safidon का दुर्भाग्य ही रहा है कि दोनों बार विपक्ष का एमएलए बना है। अब के पूरी उम्मीद है लोग मोदी जी की नीतियों से, नायब सैनी जी की नीतियों से बहुत प्रभावित है। जितनी कल्याणकारी योजनाएं प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री ने चला रखी है, सबसे प्रभावित हो गए। अब के जनता मन बना चुके हैं कि यहाँ कमल खिलाना है।
हरियाणा में इनेलो की सरकार रही, कांग्रेस की रही, बीजेपी की रही, सबके तुलना करें कार्यकाल की तो क्या फर्क दिखता है आप?
सबकी तुलना करें तो भारतीय जनता पार्टी सबसे अच्छी सरकार रही है। दस सालों में सबसे ज़्यादा अच्छे विकास कार्य इन्होंने किए हैं।
है। पहले नो पैसे दे के नौकरियां मिलती थी, तो सबसे बढ़िया भारतीय जनता पार्टी है। देश की सोचती है, समान विकास करती है, क्षेत्रवाद में विश्वास नहीं करती। ऐसी भारतीय जनता पार्टी बहुत बढ़िया सरकार है।
विधायक आपके यहाँ safidon से रहे, फिर से
विधायक विधायक जी कभी हमने कोई भी विकास नहीं कराया, नहीं किसी के दुख सुख में देखे हमने। भारतीय जनता पार्टी के जो भी है वो सरकार सबसे बढ़िया है।
हरियाणा में इनेलो की सरकार रही, कांग्रेस की रही, बीजेपी की रही, सबके तुलना करें कार्यकाल की तो क्या फर्क दिखता है आप?
सबकी तुलना करें तो भारतीय जनता पार्टी सबसे अच्छी सरकार रही है। दस सालों में सबसे ज़्यादा अच्छे विकास कार्य इन्होंने किए हैं, तो सबसे बढ़िया भारतीय जनता पार्टी है। देश की सोचती है, समान विकास करती है, क्षेत्रवाद में विश्वास नहीं करती। ऐसी भारतीय जनता पार्टी बहुत बढ़िया सरकार है।
सबसे पहले तो क्या ज़रूरतें हैं safidon में?
safidon में बहुत सारी ज़रूरतें हैं, लेकिन उनकी कमी पहले हमारे एक तो कांग्रेस के विधायक बने हैं सुभाष गांगुली जी, और उससे पहले निर्दलीय विधायक जो अभी निर्दलीय इलेक्शन लड़ रहे हैं जसवीर देसवाल जी, उन, उन्होंने अपना विकास किया है, सिर्फ safidon का कोई विकास नहीं किया। safidon में विकास के नाम पर एक ईंट भी नहीं लगाई, क्योंकि जबकि, अ, मनोहर लाल सरकार और बीजेपी सरकार, अ, नब्बे के नब्बे विधायकों को बराबर ग्रांट देती है, जबकि पहले वाले कांग्रेस सरकार होती थी वो सिर्फ अपने अपने विधायकों को ग्रांट देती थी। लेकिन जब से बीजेपी सरकार आई है सभी विधायकों को, चाहे पक्ष का है चाहे विपक्ष का है, बराबर सबको ग्रांट दिया है। लेकिन उन्होंने पता नहीं safidon में तो लगा दिखता नहीं, पता नहीं कहाँ लगाया कहाँ नहीं लगाया, उसका अपने ऊपर लगाया अपना विकास करने के लिए।
तो safidon की जो जनता है वो अलग-अलग बात कर रही है, और भी लोग हैं यहाँ पे हमारे साथ, उनसे जानते हैं। क्या आपको लगता है safidon में इस तरह से अभी फ़िलहाल क्या चुनावी माहौल लग रहा है? सभी पार्टियों के उम्मीदवार चुनावी मैदान में हैं।
safidon में माहौल शांति प्रिय अभी तो चल रहा है। कल ही सिंबल अलाट हुए हैं और अब इलेक्शन थोड़ा थोड़ा रफ्तार पकड़ेगा और बीजेपी का माहौल यहाँ चल रहा है, बढ़िया माहौल है।
क्यों ऐसा क्यों, मतलब बीजेपी की क्या कारण आप जो कह रहे हैं?
बीजेपी की इनने काम बढ़िया करे। एक तो गरीब लोगों ने जो रोजगार मिला नहीं, सबसे ज़्यादा उसका प्रभाव देखने को हम गांव में जाते हैं वो पड़ रहा है। बच्चे हमारे सा-, सामने आते हैं, मैं लगा हूँ जी, मैं लगा हूँ। जो आदमी कभी दस रुपये भी थे ही नहीं बेचारे पे देने, तो कहाँ रोजगार की वो बाट देखे था। कांग्रेस राज में तो सौदेबाजी होती थी, ये पाँच दस लाख रुपए हुए नहीं, नौकरी थी हवे नहीं गरीब आदमी ने, तो इसलिए आदमी खुश है बेचारा, गरीब आदमी दबा हुआ है भाई, वो बोलता नहीं ज़्यादा, सामने नहीं आता, साइलेंट वोट है, वोट बीजेपी को खूब दबा के सभी दो हल्के में मिलेगी।
और क्या माहौल फिलहाल आपको safidon में दिख रहा है?
ऐसे है, इलेक्शन तो हर पाँच साल में होते हैं, इलेक्शन आते हैं जाते हैं, पार्टियां सभी आई हैं सभी जाई हैं। अभी दस साल से बीजेपी का राज है, उससे पहले हुड्डा साहब साढ़े नौ साल राज कर गए, उससे पहले चौटाला साहब ने राज कराया। इनमें सबसे तुलना करी जावे तो जो बीजेपी के विचारधारा है, जो बीजेपी की नीतियां हैं, जो इनके बीजेपी के संस्थापक थे श्यामा प्रसाद मुखर्जी, उनका एक ही ध्येय था, एक ही उद्देश्य था कि जो अंतिम पंक्ति में जो इंसान गरीब लोग खड़ा है, जिसको कोई भी सुविधा नहीं मिल रही, इस पार्टी की सबसे पहले ये प्राथमिकता होगी कि जो पीछे खड़ा बंदा है, जिसके पास कुछ भी रोजगार नहीं है, उसको आगे ले आ जाए। उसको
मिल रहा है ये सब बीजेपी में जो आप कह रहे हैं, अंतिम पंक्ति वाली बात कर रहे हैं, आपको दिखा इस सरकार में?
हाँ हाँ, हमने इसमें देखा है, हर आई साल हर योजना पर महिलाओं को गैस सिलेंडर या उनको कोई भी मतलब गरीब है उन, उनको बैंकों के खाते में खाते खुलवाना, उनके बैंकों में उनका वो महिलाओं का मंडली बनाकर उनको रोजगार देना, पैसे देना, और जो जितने भी मतलब गरीब आदमियों के लिए काम किए गए हैं इस पार्टी में, जो सबका साथ और सबका विकास इस पार्टी में हुआ है वो किसी पार्टी में नहीं है। पहले जो पार्टियां थी वो सिर्फ एक परिवारवाद और घर की पार्टी होती थी।
तो safidon के जो लोग हैं उनकी राय अपनी अपनी है, अपने अपने विचार हैं और आगे भी अलग-अलग इलाके में जाएंगे safidon के और जानेंगे कि वहाँ पे किस तरह का चुनावी माहौल है और किस तरह की राजनीति पर चर्चाएं safidon में हो रही है।